हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी सारे बच्चे UGC NET का ई सर्टिफिकेट डाउनलोड करने की बात कर रहे थे कि सर हमें ई सर्टिफिकेट चाहिए, हमारा UGC NET हो चुका है, CSIR हो चुका है, लेकिन हमें ई सर्टिफिकेट की ज़रूरत है। तो अब ई सर्टिफिकेट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो UGC NET की वेबसाइट पर आप जाएंगे, UGC NET आप साइट करेंगे, पे टाइप करेंगे, उसको ब्राउज करेंगे तो आपको university grant commission UGC NET की वेबसाइट मिलेगी। इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने पूरे का पूरा स्क्रीन ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देखिए, ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है UGC NET E-CERTIFICATE। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने इसको मार्क कर दिया है, सर्कल कर दिया है, UGC NET E-CERTIFICATE जो यहाँ पर लिखा हुआ है। तो जहाँ ये लिखा हुआ है इसी के ऊपर आप एकदम क्लिक करेंगे। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ऐसे आप क्लिक करेंगे तो एक नई विंडो ओपन होगी और इस विंडो के अंदर आप देख सकते हो NTA, national testing agency, university grant commission, candidate login area, select institute आपने, इंस्टीट्यूशन आपने करना है। जैसे सेलेक्ट इंस्टीट्यूशन करेंगे सबसे पहले आएगा UGC NET, उसके बाद नीचे आएगा ज्वाइंट CSIR UGC NET। अगर आपका CSIR UGC NET वाला है तो आप नीचे क्लिक करेंगे और अगर आप UGC NET आपका है तो आप ऊपर वाले पर क्लिक करेंगे। हम UGC NET पर एक बार क्लिक कर देते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका ये UGC NET select हो गया। नीचे आपको ये कोड दिया हुआ है, जो ये कोड आप देख सकते हैं, ये कोड दिया हुआ है और इस कोड को आप यहाँ पर टाइप करेंगे four three one eight six nine। जैसे आप टाइप करेंगे तो प्रोसीड का ऑप्शन आ जाएगा, प्रोसीड कर दीजिए। आपने प्रोसीड कर दिया। उसके बाद आप देखिए क्लियर आपको दिख रहा है, सबसे ऊपर है रो नंबर और एप्लीकेशन नंबर। आपको अपना रो नंबर और एप्लीकेशन नंबर जो भी आपका है वो आपने डाउन यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे आप रो नंबर वगैरह टाइप करेंगे तो उसके बाद नीचे वाले पे आएगा enter date of birth as enter in application. Date of birth आपने यहाँ पर डाल देनी है, जो भी डेट ऑफ बर्थ आपकी है उसको आप यहाँ पर डालिए। जैसे डेट, डेट ऑफ बर्थ आपका आ जाएगा। उसके बाद नीचे आ जाएगा आपका मंथ, जो भी आपका मंथ है, मान लो टेन आपका था डेट, मंथ आपका था मार्च, फिर आपका ईयर आ जाएगा। ईयर भी आप लोग अच्छे से टाइप कर सकते हैं, जो भी आपका बर्थ ईयर है उसको आप लोग टाइप कर दीजिए। मान लो मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया, यस, ठीक है। उसके बाद आप आगे जाइए, यहाँ पर आपका है एग्जाम सेशन, कौन सा एग्जाम सेशन आपका रहा है, जून 2019 का रहा, दिसंबर 2019 का रहा, जून 2020 का रहा, कौन सा आपका एग्जाम सेशन रहा वो आप सेलेक्ट कर देंगे। फिर आपके यहाँ पर डालेंगे enter captcha code. Enter captcha code डालेंगे तो यहाँ पर इंटर कैप्चा कोड आपको दिख रहा है two six five seven eight eight, two six five सेवन एट एट ये डाल दिया। और जैसे ही सबको डालेंगे और प्रोसीड करेंगे तो आपका ई सर्टिफिकेट आ जाएगा। क्योंकि यहाँ पर मैंने रोल नंबर और एप्लीकेशन नंबर नहीं डाला है तो ये ऐसे दिखाएगा, नहीं तो जैसे ही देखो प्लीज एंटर रोल नंबर और एप्लीकेशन नंबर, जैसे आप ये डाल करके आप प्रोसीड करेंगे तो आपका UGC NET का जो आपका ई सर्टिफिकेट है वो आपके सामने होगा। यू कैन डाउनलोड, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपका यूजीसी सीएसआईआर नेट का है तो उस वाले ऑप्शन पे जाकर आप आ सकते थे, वहां पर भी आपको वो सब मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना, जैसे अगर यूजीसी सीएसआईआर नेट का है तो उसके लिए आप लोग नीचे वाला joint CSIR UGC NET आप सेलेक्ट करेंगे और four three one eight six one ये सेम आपका रहा है, है यहाँ पर भी, तो यहाँ पर जाएंगे, उसमें भी आपका रोल नंबर रहेगा, डेट ऑफ बर्थ रहेगा, आपका मंथ रहेगा, आपका ईयर आपका रहेगा और एग्जाम सेशन आपका रहेगा 2019 था या 2000 नवंबर 2000, दिसंबर 2019 था या नवंबर 2020 था, इसको सिलेक्ट करके आप लोग आगे बढ़ सकते हैं। तो ये आपका ई सर्टिफिकेट वाले बच्चों की जो क्यूरी थी उसका मैंने सवालों का जवाब देने की कोशिश की है। तो अगर आपका ऐसा है तो आप उसका ध्यान रखिए। और एक चीज़ मैं और बता देता हूँ आपको, eight double four seven four one zero one zero eight ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। हम ऑल ओवर इंडिया के अंदर study material प्रोवाइड करवाते हैं सभी प्रकार के टीचिंग एग्जाम्स के लिए। उनको आप लोग इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं, चाहे वो के वी एस है, एन वी एस है, सी टेट है, डी एस एस बी है, UGC NET है, स्क्रीनिंग टेस्ट है, एग्जाम जितने भी टीचिंग लाइन के हैं सबके लिए हम कंप्लीट study material देते हैं, पेपर वन पेपर टू दोनों का। आप उनको जब चाहें ऑर्डर कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था, कल फिर मिलेंगे, तब तक आप मेहनत करते रहिए। किसी भी प्रकार का अगर डाउट है तो आप लोग हमसे ले सकते हैं। धन्यवाद।